वेलो एवरीवन वेल्कम बैक ट्यूव ओन यूट्यूब चैनल लेनिंग इड और दोफर को साड़े तीन बजी की जो क्लास होती हो सुपर्टेट स्पेशल क्लास होती है क्योंकि उसके पहले जो एक्जाम्स है जैसे की यूपीटर और सीटर तो उसकी प्रप्रेशन भी ज़्यादा ज़रूरी है यूपीटर तो होगा आपका यूपीटर के बाद ही लेकिन क्योंकि सलबस उसका काफी ज़्यादा होता है और वेटेज कुछ पर्टिकलर सब्जेक् सब्सक्राइब करें तो आज के वीडियो पर मैंने इंक्लूट किया है और कुछ किशन एक्स्टा भी तो चले स्टार्ट करें कि विरड़ा इंवेस्ट की जिते लोग भी जूट चुके हैं तो फड़ा फर से रप्लाइ करनी के लिए रेडी हो जाईए तो आज का फर्स्ट क्यूशन है एयरपोर्ट काउंसल इंटरनेशनल की रिपोर्ट के अनुसार तेजी से बढ़ने वाले दुनिया के पांच सीर्स एयरपोर्ट में भारत के कितने एयरपोर्ट शामिल हैं तेजी से बढ़ने वाले दुनिया के पांच जो टॉप एयरपोर्ट लिस्ट में हैं टॉप पर हैं उन 5 में से कितने इंडिया के हैं करेक्ट एंसर होता है इस केशिंग लापक आप्शन नबर C दो एयरपोर्ट 5 में से दो एयरपोर्ट हमारे इंडिया के हैं Translation Health Science and Technology Institute के डॉक्टरों के अनुसार कि संक्रामक रोप को पैदा करने वाले जीवाड़ों ने एंटिबायोटिक दवाओं के खिलाफ प्रतिरोधक छमता विक्सित कर ली है यानि कि ये संक्रामक रोप को जिवाड़ों से पैदा होते हैं तो वो जिवाड़ों अब इतने वो हो चुके हैं कि जो भी इनकी अंटिवायोटिक दवाईयां होती है ना उसके भी खिलाफ उनके अंदर प्रतिरोधक चम्त है नहीं वो उसको असर नहीं करेंगे अंटिवायोटिक दवाईयां करेक्ट एंसर होता है इसका अप्शन नमबर भी हैजा मिस कॉलरा आइफा अवार्ड्स 2019 में निमले कितमेंसे किसे सरुस्रेष्ट अभिनेत्री का किताब हासल हुआ है यहाँ पर जो करेक्ट एंसर इसक्रिशन के लिए होगा आपका वो हो जाते है ऑप्शन नमबर सी आलिया भट को मिला है राजी फिल्म के लिए सरुस्रेष्ट अभिनेत्री का किताब आइफा वार्ड्स 2019 में अमेरिकी राश्ट्रपती डोनाल्ड ट्रम्प ने किसे नया राश्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया है उत्तर यहाँ पर सही होता है आपका ओप्शन नमबर ए रॉबर्ट ओब्रायन को हाल हे में राशनाद सिंग कौन से स्वधेष निर्मित विमान में उडान भरने वाले पहले रक्षा मंतरी बने आपको उस विमान का नाम बताना है जो की पूरी तरह से स्वधेष निर्मित है Made in India और यहां पे से ही उत्तर हो जाता है आपका ओप्शन नमबर एक तेलंग गाना उत्तर प्रदेश के किस विश्विविद्याले में तीन तलाक पर रोक लगाने वाले मुस्लिम महिला यानि विवाः अधिकार संगरक्षर अधिनियम को लल्वी और लल्म के पार्टिक्रम में शामिल करने वाला पहला राज का पहला विश्विविद्याले बन गया साथ देख लीचे कौन सा विश्विविद्याले है सही उत्तर यहां पर हो जाता है आपका ऑप्षिन नमबर सी महात्मा जोतिबा फूले रूहेल खंड विश्विविद्याले तो इसी उनिवर्सिटिटी ये को एक हाल ही में किस राज की पुलिस ने तत पर नामक ऐप लॉंच किया है सही उत्तर होता है इस प्रश्विद्य आउक्षिन नमबर डी दिल्ली हाल ही में किस राज सरकार ने सभी सरकारी और निजी स्कूलों में तीसरी से लेकर आट वी कक्षा तक संस्कृत भाषा को अनिवार कर दिया यानि कि चाहे गवर्मेंट स्कूलों चाहे प्राइवेट स्कूलों थर्ड से लेकर एड तक संस्कृत पढ़नी ही पढ़नी है इसको ध्यान में रखते हुए उत्तरा खंड सरकार ने इसको अनिवार किया है भारत ने किस योजना के तहट जुलाई 2019 में 1.69 बिलियन डॉलर का अब तक का उच्चतम मासिक प्रवाः दर्ज किया है करेक्ट एंसे इस के लिए आपका हो जाता है उप्शन नमबर ए उदारी क्रिति प्रेशन योजना का बांगला देश की प्रधान मंत्री सेख हसीना को धाका में किस पुरसकार से समानित किया गया उत्तर सही होता है इसका आपका उप्शन नमबर डी डॉक्टर कलाम इस्पृति अंतर राश्ट्री उद्गिष्टता पुरसकार्टनी नैशनल अवार्ड है इन्हें मिला है खंड हाल ही में किस संस्था द्वारा जारी एक रुपोर्ट के अनुसार वर्स 2019 में विश्व में भारती प्रवासियों की संक्या सबसे अधिक रही है करेक्ट आंसर इसकेशन लिए होगा आपका उप्शन नमबर एक सायुक्त राश्ट्र निमले कित में से किसे भारत का अगला वायु सेना अध्यक्ष चैनित किया गया है आरके एस बदोरिया, जेबी एस कौशिक, एस नरायन या वी के पचौरी यहां पे जो करेक्ट आंसर हो जाता है इस केशन के लिए आपका वो हो जाता है आप्शन नमबर ए, आरके एस भदोरिया जी को विश्व सास्त संगठन द्वारा किस दिन प्रतम विश्व मरीज सुरक्षा दिवस मनाया गया पहला विश्व मरीज सुरक्षा दिवस कब मनाये गया करेक्ट एंसर होगा इसके लिए आपको option number D 17 सितंबर को अब देख लेते हैं हम यहाँ पे कुछ computer की questions computer hardware जो आकडों की बहुत अधिक मात्रा को भंडार में रख सकता है क्या कहलाता है options हैं disc, chip, चुम्ब किये tape या इन में से कोई नहीं चोटी से request है अगर questions अच्छे लग रहे हो तो प्लीज लाइक करिए सबी लोग वीडियो को और शेयर भी करतीचे का आप चैनल पर न्यू है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रस करतीचे ताकि आपको notification easily मिल सके यहां पी जो करें टैनल सब्सक्राइब होता है वह आपको होता है option number 20 आपको पता है चिप बहुत सारी मात्रा हम जनरली जहम उसको जनरली चिप कहते हैं आप उसे memory card कहते हैं आप कुछ भी कह सकते हैं that's your choice लेकिन उसको चिप कहा जाता है और उसमें आप बहुत जादा memory बंडारित करके रख सकते हैं होती है एक छोटी चिप होती है किती सारे memory होती है integrated circuit चिप का विकास कस ने किया था जिसको आप IC चिप कहते हैं तो इसका विकास किया था JS किल्बी ने और इस पर किसकी परत होती है IC चिप जो होती है उस पर किसकी परत होती किसका लेपन होता है सिलिकॉन, निकल, आइरन या कॉपर तो इस पर होती है सिलिकॉन की परत चुम्ब की ये डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है जो आपकी magnetic डिस्क होती है उस पर कौन से पदार्थ का लेपन किया गया रहता है आइरन ऑक्साइड, फॉस्फोरस पेट ऑक्साइड, मैंगनेशियम ऑक्साइड और सोडियम पेर ऑक्साइड और 13 के लिए सही अंसर हो जाता है आपका option नमबर ये iron ऑक्साइड की कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किसमें मापते, कोई भी शब्द कितना लंबा है, यह हम कैसे मेजर करते हैं, किस यूनिट में बाइट में, बिट में, मीटर में या मिमी में, मिलें कि मिली मीटर में यहाँ पे सही अंसर आपका हो जाता, option नमबर बी, हम उसे बिट में मेजर करते हैं, मानते हैं, कि एक बिट में एक जो है character हो सकता है फिर आपका bit से ही उपर byte जो स्कूपर की unit है फिर ऐसे आपके बनती जाती है kilobyte, megabyte, gigabyte megabyte में मापते हैं क्या भूकम्द की तीवरता, जन संख्या घनत शक्ति वे की छमता है, computer की स्मृती छमता, यानि कि मैं मोरी तो megabyte full form है MB का, हम सब जाते इतने MB का data है, इतने MB डाटा है या इतने GB की मैं मोरी कार्ड है, whatever, इस तरह से हम अकसर use भी करते हैं ये terms अपनी daily life में तो आसान हो जाता इसका answer option number D हो जाएगा computer की स्मृती छमता, अगला प्रशन है भारतिय ग्यान पीट पुरसकार के प्रथम विजेता साहितकार थे कौन? यानि की भारतिय ग्यान पीट पुरसकार को जिनों जो जिन साहितकार ने सबसे पहले पाया था वो किस साहितके साहितकार थे? हिंदी साहित, बांगला साहित, कन्नर या मल्यालम और इस प्रशनी के लिए सही उत्तर हो जाता है आपका option number D मल्यालम साहितके साहितकार थे भारतिय ग्यान पीट पुरसकार से पुरसकर साहितकार है अब ये तो same question आपका है लेकिन यहाँ पे पूछा था कि किस साहितके थे? और यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि वो उनका नाम क्या था? तो अभी आप देख लीजिए उनका नाम correct answer हो जाता है आपका जी शंकर गुरू बढ़ेंगे अगले प्रशनी की ओर Norman बोर लॉग पुरसकार किस छेतर में प्रदान किया जाता है? तो देखे यह पुरसकार प्रदान किया जाता है option नमबर एक क्रिशी के छेतर में प्लीज एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक करी छोटी से request है और देख लेंगे next question आज का सिनेमा के छेतर में स्रेश्ट प्रदर्शन के लिए प्रदिवर्श Academy Award या Oscar का आयोजन किस देश में होता है important question है Oscar Award का आयोजन किस देश में होता है तो यह होता है आपका option number D USA में तो correct answer हो जाता है option number D finally यह आज के questions थे I just hope you like अगर आपने reasoning के question मिस कर दी है तो कल की class में हुआ था playlist है इसकी proper बनी हुई है आप उसमें जाके चेक कर सकते हैं जो भी वीडियो आपके मिस हुए है so thanks for watching keep starting and bye bye bye